चोटी चोटी कहानियां सिखातीं बड़ी बड़ी बातें Small stories teach very big lessons आज की कहानी केशु और बिखारी की है केशु बिखारी को हमेशा पैसे दिया करते थे महिने में एक बार तनखा के दिन एक दिन केशु ने बिखारी को पैसे दिये बिखारी ने पैसे लिए केशु की तरफ देखा और बिखारी बोला साहब आप मुझे पहले 100 रुपिया दिया करते थे फिर आपने 50 रुपिये देने शुरू किये फिर आपने 30 रुपिये देने शुरू किये और अब तो आप मुझे सिर्फ 10 रुपिया दे रहे हैं केशु ने कहा देखो भाई, बात ऐसी है कि जब मैं तुम्हें 100 रुपिये देता था उस समय मैं अभी वाहित था जब मेरी शादी हो गई तो मैंने तुम्हें 50 रुपिये देने सुरू किये एक बच्चा हो गया तो मैंने तुम्हें 30 रुपिये देने सुरू किये और दूसरा बच्चा हो गया तो मैंने तुम्हें 10 रुपिये देने सुरू किये बिखारी को बड़ा गुसा है और बिखारी गुसे से बोला अरे साहब, मेरे एक आदमी की कमाई पर आप अपने पुरे परिवार को मौजमस्ती करा रहे हैं ये अच्छी बात नहीं है बिखारी महाशई हमें सिखाते हैं बड़ी सीख दान का अधिकार, दान लेने का अधिकार अरे भाई, दान लेने का अधिकार हमारे पास नहीं है दान देने वाला जो भी देगा दान लेने वाले को स्विकार करना पड़ेगा आज हम अपने अधिकारों की बात करते हैं हम अपने कर्तवी की बात नहीं करते हम कहते हैं हम इलिजिबल है ग्रेजुएट हो गए तो नोक्री की लिए इलिजिबल हो गए नोक्री की लाइकात, नोक्री की कबिलियत आई की नहीं पता नहीं है अधिकार की बात करना बंद करें, कर्तविय पर फोकस करें, कर्तविय पर करम करें, फल जरूर मिलेगा अगली कहानी में हम फिर से मिलते हैं, धनिवाद, टैंक यू, नमस्ते